उत्तर प्रिदेश में कावड यात्रा के दौरान श्रदालियों की सुरक्षा को लेकर आला अधिकारियों की मींद उड़ी हुई है खूफिया विभाग में कई जीलों में कावड यात्रा के दौरान आतंगवादी हमले की आशंका जताई है तो वही पुलीस विभाग द्वारा ड्रोन कैमेरे से भी हर गती वीडियो पर भी नजर रखी जा रही है SSP द्वारा बताया गया की कावड यात्रा को लेकर पुलीस प्रशासन पूरी तरह सतर थे जो है CCTV का इस बार बहुत ब्यापक रूप से उप्योग कर रहे हैं तो करीब 34 लोकेशन पे CCTV लगाने का प्रपोजल जो है वो चल ला है और कई जगों पे लग चुके हैं हम अन्य और्गिनाइजेशन की मदद से भी कोशिश कर रहे हैं कि जो रूट है हमारा वो रूट कम्प्लीटली कवर हो साथी साथ जहां भी भीरभार वाले इलाके हैं वो सभी CCTV के अंतरगत कवर्ड होंगे इसके अलावा जो हमारे पुलिस कर्मी साधे वस्तर में भी और जो इंटेलिजेंस के लोग है वो साधे वस्तर में हमारे पूरे रूट पर और पूरे इंपोर्टेंट जगों पर भी अस्तापित किये गए हैं जहां से हमें सूचनाएं मिलती रहेंगे ड्रोन कैमरा हमारे जनपद में एक उपलब्ध है इसका भी इस्तमाल भीर को नियंतरन भीर पर इसेस्मेंट करने के लिए उसका उपियोग किया जाएगा यात्रा के लिए सुरक्षा योजना तयार की जा चुकी है यात्रा के मद्दे नजर साहरनपूर में लगबक 34 जगवों पर CCTV कैमरे लगाए गए है रास्ते पर प्रारम से लेकर आतंग जहां जहां सम्मेर नशीर और धार्मिक स्तान है वहाँ पर उनकी सुरक्षा को लेकर मेजिस्ट्रेट वा आवश्यक पुलीस बल लगाए गए है इसके साथ ही कावरियों के वेश में पुलीस कर्मी भी इस यात्रा पर तैनात किये गए है जिससे होने वाली घटना को रोका जाए झाल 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 झाल